हेलो दोस्तों, सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। स्वागत है आपका फिर से एक बार इस चैनल पे। अगर आप पहली बार आए हैं तो बहुत बहुत स्वागत है, अगर आप दोबारा आए हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका दोबारा आने के लिए। अगर आपको चैनल पसंद आता है चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट दिखाइए, जिससे कि मैं ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाने का मुझे मोटिवेशन मिले और मैं आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन लेके आऊँ। उत्तराखंड पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी उत्तराखंड पीसेस के इंपॉर्टेंट एग्जाम्स होते हैं, लोअर पीसेस, अपर पीसेस, जितने भी छोटे बड़े एग्जाम्स होते हैं उत्तराखंड में, सारे के सारे यहाँ पे हम उत्तराखंड बेसिक कवर करेंगे। और इसके बाद अगर आपको कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी वो भी मैं आपके लिए यहाँ पे कवर करूंगी। अभी तक हम district सीरीज देख रहे थे उत्तराखंड की, हमने तीन district देख ली हैं, हरिद्वार, देहरादून एंड नैनीताल। आज उसी में हम फोर्थ district लेके आए हैं जो कि हमारी UTTARKASHI। UTTARKASHI district के बारे में जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं, रिलीजियस प्लेसेस हैं, टूरिस्ट प्लेसेस हैं, वो सारे के सारे हम यहाँ पे देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं UTTARKASHI district। स्टार्ट करते हैं UTTARKASHI के मैप से। UTTARKASHI का मैप देख लेते हैं। UTTARKASHI का नेबरिंग स्टेट है हिमाचल प्रदेश। नेबरिंग स्टेट है UTTARKASHI का हिमाचल प्रदेश। एक साइड UTTARKASHI का चमोली है in the east side, south east में हमारा पड़ता है रुद्रप्रयाग और टिहरी गढ़वाल। फिर हमारा साउथ वेस्ट में पड़ता है टिहरी, साउथ वेस्ट में भी हमारा टिहरी गढ़वाल का एरिया पड़ता है और साउथ ईस्ट में भी टिहरी गढ़वाल पड़ता है। यानी कि हम कह सकते हैं पूरे साउथ को कवर कर रखा है टिहरी गढ़वाल ने। वेस्ट में हमारा पड़ता है देहरादून। तो याद रखिएगा कौन कौन से नेबर district है। नेबर district है देहरादून, देहरादून, चमोली, रुद्रप्रयाग और टिहरी गढ़वाल, और नेबरिंग स्टेट है हिमाचल प्रदेश। ये था हमारा UTTARKASHI का मैप, UTTARKASHI के मैप का ओवरव्यू। तो चलिए शुरू करते हैं UTTARKASHI के इंपॉर्टेंट फैक्ट्स से। सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं कि कौन-कौन से रिवर्स पड़ती हैं UTTARKASHI में। हम देख रहे हैं UTTARKASHI, हमारा district नंबर 4। UTTARKASHI में रिवर्स कौन सी हैं? रिवर्स है यहाँ पे गंगा एंड यमुना, और भी छोटी बड़ी बहुत सारी रिवर्स हैं, पर मेजर दो रिवर्स हैं गंगा और यमुना। UTTARKASHI का मतलब क्या है? नॉर्थ काशी, यानी कि उत्तर की काशी। ठीक है, एक काशी कहाँ पे है? वाराणसी में। ठीक है, तो ये है हमारी उत्तर की काशी। सब डिवीजन कितने हैं यहाँ पे? यहाँ पे सब डिवीजन है 5। तहसील कितनी है यहाँ पे? तहसील है 8। यहाँ पे म्यूनिसिपैलिटीज कितनी है? म्यूनिसिपैलिटीज है यहाँ पे 6। ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत 500 है। ठीक है, फिर सेक्स रेशियो कितना है UTTARKASHI का? सेक्स रेशियो 959 आउट ऑफ 1000, हमारे स्टेट के सेक्स रेशियो से ज्यादा है। लिटरेसी रेट कितना है? स्टेट का सेक्स रेशियो है 943 आउट ऑफ 1000। ठीक है, यह स्टेट का। लिटरेसी रेट कितना है? 75.98%। ओके, मेन लैंग्वेजेस क्या है यहाँ की?
मेन लैंग्वेज है गढ़वाली। ठीक है, असेंबली सीट यानी कि state legislative assembly, assembly seat है सी, थ्री, जिसमें कि वन एससी सीट है, कहाँ से? पुरोला से। ठीक है, ये था UTTARKASHI का एक ओवरव्यू। अब UTTARKASHI का डिटेल्ड व्यू देख लेते हैं, डिटेल्ड वर्जन क्या है UTTARKASHI का। शुरू करते हैं। देवभूमि के नाम से विख्यात है ये प्लेस। ठीक है, भागीरथी नदी के दाईं ओर स्थित है, भागीरथी रिवर के राइट बैंक पे, भागीरथी रिवर के सिचुएटेड। नोट्स बनाते चलिएगा, ये सारे इंपॉर्टेंट नोट्स हैं, लास्ट में हम एग्जाम में रिवीजन के वक्त इससे बस एक बार देखेंगे और रिवाइज हो जाएगा। Situated on Bhagirathi right bank, ठीक है, भागीरथी रिवर के राइट बैंक पे स्थित है, यानी कि दाईं ओर पे स्थित है। फिर इसके बारे में और देखते हैं। प्राचीन नाम, इसका एंशिएंट नेम जो है, इसका एंशिएंट नेम है सौम्यकाशी, सौम्यकाशी एंड बाड़ाहाट। ठीक है, फिर नेक्स्ट पॉइंट, 1803 में भयंकर बाढ़ आने के कारण बाड़ाहाट नगर क्षतिग्रस्त हो गया था। ठीक है, फ्लड आने के कारण बाड़ा, बाड़ाहाट जो नगर था ये क्षतिग्रस्त हो गया था और वर्तमान UTTARKASHI का, UTTARKASHI नगर को पुनः बसाया गया। और 24 फरवरी, इंपॉर्टेंट डेट है 1960, 24 फरवरी 1960 इसको टिहरी जिले से अलग कर कर एक नया जिला बना दिया गया, made into a district, made into a district carving out from the Tehri district. यहाँ पे बहुत ज्यादा ये नगर बहुत ज्यादा प्राकृतिक सौंदर्य पूर्ण दृश्यों के लिए फेमस है, जिसमें कि हम इसके इंपॉर्टेंट प्लेसेस देखते हैं। सबसे पहला आता है हमारा गंगोत्री। ठीक है, गंगोत्री UTTARKASHI जनपद में स्थित है। ठीक है, समुद्र तल से 3048 मीटर की ऊंचाई पर है, 3048 मीटर इसकी हाइट है। ऋषिकेश से 255 किलोमीटर है। यहाँ भागीरथी का एक मंदिर है, गंगा का नाम भागीरथी है ना, तो भागीरथी का मंदिर है और ये भागीरथी का उद्गम स्थल भी है। यहाँ पे भागीरथी का मंदिर है जिसमें गंगा, लक्ष्मी, पार्वती और अन्नपूर्णा देवी की मूर्तियां हैं। इस मंदिर का निर्माण अठारह, एटीन सेंचुरी में, अठारहवीं शताब्दी में, अठारहवीं शताब्दी में गोरखा सेनापति, गोरखा कमांडर, गोरखा सेनापति अमर सिंह थापा ने बन करवाया था।
अमर सिंह थापा ने इस मंदिर का निर्माण करवाया था, ठीक है, कंस्ट्रक्शन। एटीन सेंचुरी में गोरखा सेनापति अमर सिंह थापा ने इसका निर्माण करवाया था। फिर क्या होता है, और इसका पूर्ण उद्धार यानी कि रिकंस्ट्रक्शन, इसका reconstruction Jaipur king Jaipur king Madho Singh ने करवाया था। कब? इन 1935 ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है बहुत ज़्यादा। नेक्स्ट, इस मंदिर के कपाट, इस मंदिर के जो गेट हैं वो हर साल every year open opens at Shukla Tritiya, Baisakh Shukla Tritiya, Baisakh Shukla Tritiya, जिसे हम अक्षय तृतीया भी कहते हैं, जिसे हम अक्षय तृतीया भी कहते हैं। इसको खुलते हैं और भाई दूज को बंद हो जाते हैं, क्लोजेज ऑन भाई दूज, दिवाली के बाद भाई दूज को बंद हो जाते हैं, ठीक है। बंद होने के बाद इसके जो, इसका जो पूजा पाठ है वो कहाँ पे होती है? इन विंटर्स इसकी पूजा पाठ होती है मंदिर मेन मेन मूर्ति कहाँ ले, कहाँ लेके जाती है? मुखवा ग्राम, मुखवा, मुखवा विलेज में ले जाई जाती है, ठीक है। और मार्कंडे मंदिर में रखी जाती है, मार्कंडेय टेंपल में इस मूर्ति को रखा जाता है और वहीं पे इसकी पूजा पाठ होती है। ये क्वेश्चंस आ जाते हैं किस मंदिर को कहाँ पे शिफ्ट किया जाता है जब उनकी पूजा पाठ उस जगह पे नहीं होती, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं। फिर यहाँ पे इसके पास कौन कौन से इंपॉर्टेंट प्लेसेस है? सूर्य कुंड है, गौरी कुंड है, ठीक है, पंत पंत पंतगाना है और भैरव झाप है। ये इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं गंगोत्री के पास, ठीक है। गंगोत्री नदी यहाँ ही पर, यहाँ पे डूबा हुआ शिवलिंग भी है और यहाँ पे गंगोत्री में भागीरथी में, गंगोत्री में यहाँ पे क्या क्या होता है, भागीरथी में, भागीरथी मर्ज विद केदार गंगा, या फिर ये कह सकते हैं केदार गंगा, केदार गंगा भागीरथी में आके मिलती है, ठीक है, not Bhagirathi, Kedar Ganga, Kedar Ganga merge with Bhagirathi river, ठीक है, यहीं पे गंगोत्री में। ये इंपॉर्टेंट चीज है, चीज है इसके बारे में। सेकंड है हमारा इंपॉर्टेंट प्लेस गोमुख। गोमुख, ठीक है, गोमुख जो है ये भागीरथी नदी का उद्गम स्थल है, यानी कि भागीरथी नदी का ओरिजिन, ओरिजिन पॉइंट है। यहाँ से भागीरथी रिवर निकलती है और ये गंगोत्री से 18 किलोमीटर दूर है। थर्ड है तपोवन। तपोवन, तपोवन जो है 4600 इसकी हाइट है, 4600 मीटर हाई है, ये ऊंचा है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे एक इम्पोर्ट, इसे क्या कहते हैं, हिमालय का tipping top, known as Himalayas tipping top, ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आया हुआ है। हिमालय का टिपिन टॉप कहे जाने वाले तपोवन पर्यटक का सबसे पसंदीदा स्थल है। यहाँ पे एक साथ कैन विजिबल कैन सी, यहाँ पे एक साथ हिमालय की 15 चोटियों को देखा जा सकता है। Can see 15 hills together, उनका नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको इतना याद रखना है, ठीक है। Can see 15 hills together. और इन चोटियों के अलावा यहाँ से रक्तवन, सुंदरवन, नंदनवन, गोमुख, गोमुख और गंगोत्री ग्लेशियर का एक पिक्चर स्क्यू यानी कि सुंदर दृश्य देखने मिलता है, ठीक है, देखने मिलता है। फिर नेक्स्ट हमारा आता है third, sorry fourth, Yamunotri. UTTARKASHI district में ही स्थित है यमुनोत्री, जो कि गंगोत्री से ठीक पश्चिम तथा UTTARKASHI से 131 किलोमीटर दूर है। यहाँ पर पहुंचने के लिए हनुमान चट्टी से 13 किलोमीटर की पैदल यात्रा करनी पड़ती है। कहाँ से? हनुमान चट्टी से। हनुमान चट्टी एक प्लेस है, वहां से 13 किलोमीटर की पैदल यात्रा करनी पड़ती है, यानी कि वॉक करनी पड़ती है, ठीक है। 13 किलोमीटर की पैदल यात्रा करनी पड़ती है। यमुना के बाएं तट पर स्थित है यमुनोत्री मंदिर। यमुनोत्री मंदिर कहाँ है? Yamunotri temple at the left bank of Yamuna. ये बैंक आ जाते हैं, कौन सा किस बैंक पे है? लेफ्ट बैंक ऑफ यमुना पे है हमारा यमुनोत्री मंदिर, ठीक है। और यहाँ पे इसका 1919 में, 1919 में गढ़वाल किंग, Garhwal king Pratap Shah, Pratap Shah ने इसको कंस्ट्रक्ट करवाया था यमुनोत्री मंदिर को। एंड रिकंस्ट्रक्टेड बाय, और इसका जीर्णोद्धार या फिर पुनर्निर्माण किसने करवाया था? Jaipur king, and reconstruct by Jaipur king, Jaipur queen, sorry, reconstruct by Jaipur queen Maharani Gulariya in nineteenth century. ठीक है, यह है इंपॉर्टेंट पॉइंट अबाउट यमुनोत्री। फिर नेक्स्ट, हर साल भाई दूज को यहाँ के कपाट बंद हो जाते हैं और खुलते कब है? जब यमुनोत्री, जब गंगोत्री के कपाट खुलते हैं, ओपन होते हैं अक्षय तृतीया को, बैसाख की शुक्ल तृतीया यानी कि अक्षय तृतीया को, और क्लोज होते हैं, क्लोज होते हैं भाई दूज को, सेम जैसे कि गंगोत्री के होते हैं। ठीक है, और, और विंटर्स में, विंटर्स में क्या होता है, मूर्ति को कहाँ लेके जाया जाता है? खरसाली गांव, खरसाली विलेज लेके जाया जाता है, जो कि यमुनोत्री से छह, सोलह, छह किलोमीटर पहले है, और जहाँ सोमेश्वर देव, देवालय है, यहाँ पे क्या है, सोमेश्वर देवालय में पूजा पाठ होती है, सोमेश्वर देवालय में पूजा पाठ होती है मूर्ति की। ठीक है, फिर नेक्स्ट है यमुनोत्री मंदिर के पास तीन, थ्री हॉट वाटर सोर्सेज हैं। ठीक है, हॉट वाटर सोर्सेज हैं, कौन कौन से, जिसमें से इंपॉर्टेंट है सूर्यकुंड, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। ठीक है, जिसमें से इंपॉर्टेंट है सूर्यकुंड। यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ का जो प्रसाद है ना, आलू चावल, और आलू चावल डालने के बाद यहाँ पे पक जाते हैं, और यहीं पे यही प्रसाद हम, यही प्रसाद के रूप में लोगों में बांटा जाता है। और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये कोई, ये एग्जाम में ऑलरेडी आ रखा है। Potato and rice cooked in this pond and distributed and distributes as prasad. ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यमुनोत्री से छह, सोलह किलोमीटर दूर क्या है, एक सप्तऋषि कुंड है, सप्तऋषि कुंड है। ठीक है, यमुना का उद्गम स्थल, यमुना का ओरिजिन कहाँ है? यमुनोत्री से ही निकलता है यमुना ओरिजिन। और वहां पे, वहां पे जो माउंटेन्स है वो कौन से हैं? बंदरपूंछ।
बंदरपूंछ यमुनोत्री मंदिर से एक किलोमीटर दूर है, ठीक है। बंदरपूंछ जो है वो थ्री माउंटेन पीक से मिलके बना है, और वो कौन कौन सी है? श्रीकंठ, बंदरपूंछ और यमुनोत्री कांठा। यमुनोत्री कांठा, ठीक है। ये बंदरपूंछ तीन माउंटेन पीक से मिलकर बना हुआ है, श्रीकंठ, बंदरपूंछ, यमुनोत्री कांठा। यहीं से यम, यमुना नदी का संगम है, ठीक है। ये एक इस समूह को जिसे इस इस समूह को इस जो ये बंदरपूंछ समूह है ना, बंदरपूंछ माउंटेन पीक का जो ये इकट्ठा क्लस्टर है, इसे एंशिएंट टाइम्स में कालिंदी पर्वत के नाम से जानते थे। किस पर्वत के नाम से जानते थे? कालिंदी पर्वत के नाम से जानते थे। तो शायद इसी वजह से कहा जाता है कि यमुना का यमुना का दूसरा नाम कालिंदी भी है, ठीक है। इसी वजह से कहा जाता है कि यमुना का दूसरा नाम कालिंदी रिवर भी है, ठीक है। पौराणिक दृष्टि से कालिंदी, पौराणिक दृष्टि से कालिंदी को क्या है? सूर्यपुत्री, सूर्य सन डॉटर, ठीक है, सूर्यास पुत्री, शनि एंड यम, यमराज जो है ना, यम सिस्टर, और कृष्ण पटरानी यानी कृष्ण की एक रानी में से भी है कालिंदी। ये आ सकता है। Who is considered to be as the Suryaputri, Shani and Yam sister and Krishna Patrani Kalindi, जो कि यमुना का ही दूसरा नाम है। इंपॉर्टेंट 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 पॉइंट है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है हमारा विश्वनाथ मंदिर। नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट टूरिस्ट प्लेस है विश्वनाथ मंदिर, सिक्स्थ, ठीक है। विश्वनाथ मंदिर UTTARKashi से लगभग 300 मीटर की दूरी पर स्थित है और अठारह सौ सत्तावन में 1857 में गढ़वाल नरेश, गढ़वाल किंग सुदर्शन शाह, सुदर्शन शाह ने इसे, सुदर्शन शाह की बीवी, सुदर्शन शाह की वाइफ महारानी खनैती, खनैती द्वारा इस मंदिर का पुनः उद्धार हुआ था। गढ़वाल किंग सुदर्शन शाह वाइफ महारानी खनैती रिकंस्ट्रक्टेड, बना हुआ बहुत पहला है जिसके अभी हमें पता नहीं है, बस रिकंस्ट्रक्शन के बारे में पता है। सेवेंथ है शक्ति मंदिर, जो कि विश्वनाथ मंदिर के सामने ही है, उसी उसी जगह पे, ठीक है, जो कि विश्वनाथ मंदिर के सामने ही है। और यहाँ पे six metre tall इस त्रिशूल खड़ा है यहाँ पे, सिक्स मीटर टॉल त्रिशूल, ठीक है। एट्थ है मनेरी। आपने मनेरी हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट भी सुना होगा। मनेरी भी यहीं पे स्थित है, तेरह किलोमीटर दूर मनेरी नामक स्थल पर भागीरथी नदी के तट पर एक बाँध बनाया है। यहाँ पे एक डैम है, मनेरी डैम, ठीक है। यहाँ पे एक डैम है जो कि जिससे क्या होता है, लाइट भी जनरेट होती है, ये हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट भी है। फिर नाइन्थ है हमारा गंगानी। नाइन्थ है हमारा गंगानी या फिर गर्म पानी, ठीक है। मनेरी से गंगोत्री के मार्ग पर लगभग 26 किलोमीटर चलने पर भागीरथी के बाएँ किनारे, on the left bank, on the left bank of Bhagirathi ये सिचुएटेड है। और ये क्या है, सल्फर वाटर है, सल्फर कंटेंट वाटर। पानी में क्या है, गंधक है। जैसे कि सहस्त्र धारा देखा था ना हमने देहरादून का, वहाँ पे गंधक है, यहाँ के पानी में भी पाया जा, गंधक गंधक पाया जाता है, सल्फर पाया जाता है। ये एक हॉट वाटर, ये एक हॉट वाटर सोर्स है, हॉट वाटर सोर्स है। यहाँ पे लोग इस, आ, अपना स्नान मतलब नहाते धोते भी हैं। फिर क्या है, टेंथ है हर्षिल, हर्षिल वैली। बहुत सुंदर जगह है, कैंटोनमेंट एरिया है ये, भागीरथी नदी के किनारे पर है। 2620 मीटर की हाइट है इसकी, 2620 मीटर की हाइट है। UTTARKAShi से यमुनोत्री मार्ग पर पड़ता है और ये अपने एप्पल्स के लिए बहुत फेमस है, famous for its apple, Harshil valley for its apple orchards. जो एप्पल के बाग होते हैं ना, उन्हें इंग्लिश में ऑर्कार्ड्स बोलते हैं। फिर टेंथ है हमारा हनुमान चट्टी। हनुमान चट्टी, हनुमान चट्टी यमुनोत्री से तेरह किलोमीटर दूर है और यहीं यहाँ से डोडी ताल का ट्रैकिंग मार्ग शुरू होता है। डोडी ताल ट्रैकिंग मार्ग यहीं से शुरू होता है, स्टार्ट पॉइंट। और यहीं से ही तेरह किलोमीटर पैदल मार्ग है, कहाँ का, यमुनोत्री का तेरह किलोमीटर पैदल मार्ग यहीं से हनुमान चट्टी से ही शुरू होता है। फिर इलेवेंथ है नचिकेता ताल।
नचिकेता ताल। ये ताल चौरंगी खाल में तीन किलोमीटर पैदल मार्ग पर है। कहाँ पे है? चौरंगी खाल में, UTTARKASHI district में ही है। फिर है हमारा ट्वेल्थ बाड़ाहाट, जिसकी स्पेलिंग ये भी हो सकती है, ठीक है। ये एक प्राचीन शक्तिपीठ है, शक्तिपीठ है ये, और यहाँ पर एक त्रिशूल गड़ा हुआ है। त्रिशूल को बारह शक्ति रूप, रू, बारह शक्ति, बारह शक्ति के रूपों में देखा जाना जाता है। स्कंद पुराण में भी इस जगह का वर्णन है, यानी कि it is also mention in Skanda Purana. Okay, ये पॉइंट लिख लेते हैं। It is also mentioned in Skanda Purana, it is also mention in Skanda Purana, ठीक है। फिर नेक्स्ट है हमारा ट्वेल्थ दयारा बुग्याल, ठीक है। सबसे बड़ा सबसे बड़ा बुग्याल है ये उत्तराखंड का दयारा बुग्याल। ये ये UTTARKASHI मार्ग, UTTARKASHI गंगोत्री के मोटर मार्ग में स्थित है, ठीक है। और यही बहुत एक इंपॉर्टेंट, ये बहुत एक इंपॉर्टेंट क्या है, दरिया बुग्याल वो वाले एरिया होते हैं जब सर्दी में वहां पे बर्फ पड़ती है और गर्मी में वहां पे ग्रासलैंड उग जाते हैं। तो माउंटेन के ग्रासलैंड्स को हम बुग्याल कहते हैं। उत्तराखंड में माउंटेन्स ग्रासलैंड, उनको हम बुग्याल कहते हैं, ठीक है। थर्टींथ है हरकी दून, ये एक वैली है, ठीक है। ये एक समतल घाटी है, एक फ्लैट वैली है, ठीक है। UTTARKASHI से एक सौ छिहत्तर किलोमीटर दूर है। इसे रवाई क्षेत्र भी कहते हैं, रवाई क्षेत्र, रवाई क्षेत्र भी कहते हैं। यहीं से कुछ दूर पे ज्योधार ग्लेशियर और वारसू घाटी भी है। कौन सा? ज्योधार ग्लेशियर एंड वारसू घाटी भी है। इस क्षेत्र के इष्ट देवता, ये जो हरकी दून एक प्लेस है, ठीक है, यहाँ के, यहाँ पे लोग रहते हैं। इस क्षेत्र के इष्ट देवता, इष्ट देवता समसु देवता हैं, जो कि शिव भगवान का ही रूप माने जाते हैं, ठीक है, जो कि शिव भगवान का ही रूप माने जाते हैं। और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं अभी आपको बताने जा रही हूँ, समसु देवता की पूजा दुर्योधन के रूप में होती है। महाभारत काल का दुर्योधन, समसु की पूजा दुर्योधन के रूप में होती है। और ये, और ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आने लायक दून, आने लायक पॉइंट है कि किस प्लेस पे दुर्योधन की पूजा की जाती है, हर की दून प्लेस पे, और किस देवता की पूजा है वो? शमसु देवता की पूजा है, पर रूप किसका है? दुर्योधन के रूप में शमसु देवता की पूजा होती है। सो, UTTARKASHI हमारा यहीं पे कंप्लीट होता है। UTTARKASHI से बस इतने ही फैक्ट्स आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इसमें UTTARKASHI से जो भी आएगा वो आपके एग्जाम्स में एग्जाम्स में इससे बाहर नहीं जा सकता। अच्छे से इसको पढ़िएगा, रिवाइज कीजिएगा और चैनल के साथ बने रहिएगा। कल हम नई वीडियो लेके आएंगे एक नए district के साथ और ऐसे ही आगे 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 बढ़ते चले जाएंगे और अपना सिलेबस कंप्लीट करेंगे। यहाँ पे अभी तक बने रहने के लिए बहुत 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 धन्यवाद। कल मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। बाय बाय, थैंक यू, धन्यवाद।